पोको के X3 device के बारे में फाइनली एक नया सॉफ्ट रॉट हो चुका है पोको के X3 device के यूजर के लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थोड़े दिन पहले अपटेट है जो कि आप रिलीज वाता उसके अंदर आपको 12.0.1.0 का अपटेट है वो यहाँ पर देखने को मि जिसका बिल्ड नवर आपको 12.0.1.1 का यहां पर देखने को मिलता है तो यह Android 11 का अपटेट नहीं है आप लोग इसकी साइज भी आपर देख सकते हो आपको ओनली 98 MB के टोटल साइज है वो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है आपको इसी के बारे में बता देता हूं यहां पर गाईज अगर हम बात करें Android 11 अपटेट के बारे में जो Android 11 का अपटेट है उसकी नदर आपको थोड़े आपर बग्स हैं वो यहां पर देखने को मिल रहते और phone है वो थोड़ा यहाँ पर लेक भी कर रहा था तो उसी problem को solve करने के लिए एक नया update है वो यहाँ पर release करा गया है Poco के और चे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरा telegram group है telegram channel है मैंने आपर आपको पहले inform कर दिया था कि update है वो यहाँ पर release हो चुका है वो यहाँ पर currently run कर रहा है तो आपके device के अंदर successfully install हो जागा यह वाला update तो इसके अंदर आपको बहुत सारे bugs है वो यहाँ पर fix नहीं किया जाएंगे लेकिन यहाँ पर कुछ हद तक जो problem है वो यहाँ पर fix की जाएगी PocoCure सो दोस्तो आज की वीडियो में इतनी news है जो कि आपको शेयर करनी थी और बहुत ही जल्दी यह जो update है आपको सबी user है उनको देखने को मिल जाएगा जिनके device में Android LM का जो update है वो यहाँ पर currently run कर रहा है सो अभी टेंसर मत कीजे क्योंकि अभी update नहीं मिलेगा आपको कल सुबह भी मिल सकता है कल स्याम तक update है वो भी आपर देखने को मिल सकता है और by the way मैंने आपको link है वो तहाँ पर share कर दिया है अगर आप लोग चाओ तो यहाँ पर easily इसको download कर सकते हो सो यहाँ पर guys आज की वीडियो में इतनी news है जो कि आपर share कर नहीं थे अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करना चैनल को भी आप लोग subscribe कर सकते हो मैं मिलता आपको next video मैं तब तक लिए जे हिंद वन दे मातरम